या आपके भी गेम में टाइम लिमिन लग जा रहा है तुम्हें कैसे पता चला तो और मेरे भाईयों क्या हाल चाहा लेया फ्री फायर इंडिया जो की रिलीज तो पांच सेप्टेंबर को होगा इसका असर हमें में गेम में भी देखने को मिल रहा है जैसे कि एज वेडिफिक यह ना आपका ब्रेक है यानि कि आज का कोटा कंप्लेइब बड़ ऐसा नहीं है कि आप लोग गेम ही नहीं खेल सकते आपना अपने किसी दूसरे आईडी से खेल सकते हो लाइक अगर आपको कोई नूब अकाउंट है उससे खेल सकते हो तो आज मैं आपको बताने वाला हू कि Free Fire इंडिया के अंदर और कौन-कौन से ने चेंज़े आने वाले हैं बट हाँ उससे पहले आप लोग यार अपना होमवर्क कंप्लेट कर ले ना यानि कि वही लाइक सब्सक्राइब कर दे ना तो जो सबसे पहला चेंज है ना वो है अपना next collaboration MSD के साथ यानि कि महेंदर स करेक्टर भी देखने को मिलेगा मेरे तो फेवरिट है यार यह और साथी में गेम का लोडिंग स्क्रीन यह सब भी चेंज हो जाएगा MSD के उपर बेश्ड हो जाएगा अब इसमें सबसे बड़ा जो क्वेश्चिन आता है वह आता है कि क्या यह collaboration खाली Free Fire इंडिया के लिए सुनिल छेत्री और भी बहुत सारे इंडिया सेलेब्रिटीज आएंगा भी फ्रीफायर इंडिया में जो नेक्स्ट चीज है वो है PC Unband for Free Fire इंडिया अब जिनको भी ना पता हूं मैं उनको बता दू कि PC प्लेयर्स ना इंडिया के इंदर rank matches नहीं खेल पाते हैं और उनका है जो कि मेरे साथ rank नहीं खेल पाते तो अब सभी रहेगा सब को देन जो हमारा नेक्स्ट अपडेट है वो है old ID Unband को लेके तो हां अगर आपका past में कोई भी ID without any reason ठीक है पहले बता दे तो अगर आपने hack या फिर कभी भी कोई glitch file वगएड़ा इन सब टाइप का अगर सब्सक्राइब करते से बीकुछ किया हो फिर भी आपका वह रिटर नहीं आएगा देन है प्ले टाइम लिमिट जिसको कि आपने खुद भी साक्षात सामने से experience किया ही होगा अब आप लोग जबी भी गेम को छे घंटा से ज्यादा खेलोगे ना तो आपको यह पॉप अप यह सोच रहो कि आप उनको एप उन तो 18 प्लस है याा फिर आप 18 प्लस नहीं हो फिर भी अगा आपने 18 प्लस से लेक्ट कीया है फिर भी मैं पहले यह चीज़ क्लियर कर दो कि आप 18 प्लस रहो या फिर ना रहो उससे कोई फ़रक नहीं पढ़ता आपको बस 6 घंटे का ही ले 18 भाई इतना क्या सोचतो यार चुप चाप अबोब 18 करदो ना इतना क्या है माइनस नहीं जाना है ठीक है आप 18 प्लस ही करो इतना जंजट कौन पालेगा यार कि अपने मम्मी पापा के फोन से वेडिफाई करवाव ये करो देखो कुछ करने की जोतनी है 18 प्लस सेलेक्ट कर देना ऐसे भी गेम के अंदर टाइम लिमिट आ गया है ठीक है तो आप लोग ऐसे भी गेम लिमिट टाइम तक नहीं ही खेल जकते हो अब जो हमारा नेक्स चीज़ है वो है आईडी ट्रांसफर क को लेकिं कि आप लोग अपने फ्रीफार आइडी को फ्रीफार एंडिया के अंदर कैसे ट्रांसफर कर सकते हो तो देखो ये चीज मैंने कल भी बताया था और आज पूरा क्लियर ही कर देता हूं ताकि इस क्वेस्चन से रिलेटेड आपका कोई भी डाउट ना रहे जो कि कहरीना ने खुदी कनफर्म कर दिया कि आपको इसके रिलेटेड कोई भी चिंता नहीं करने क्यार मेरी आइडी कैसे ट्रांसफर होगी वगारा अगर आपके गेम में ठीक है अगर आपने कल या फिर आज गेम अगर खोला हो एंड अगर आपसे पूछा है कि आप 18 प्लस हो क आपकी आइडी औरेडी सिफ्ट हो चुकी है ठीक है अब आपको कोई भी चिंता करने की जरूरत नहीं है आप पांच तारीक को जैसे ही गेम डाउनलोड करोगे ना आपकी आइडी आटोमेटिकली ही लॉग इंड मिलेगी ठीक है बट प्रॉब्लम ही है कि अगर आगर आप गलती से भी जैसे फ्रीफायर इंडिया रिलीज हो ठीक है अगर आपने गलती से भी फ्रीफायर या फिर फ्रीफायर मैक्स को वापिस से डाउनलोड करके लॉग इन किया तो आपकी जो आईडी होगी वो में सर्वर में नहीं आएगी बलकि एक सेम अकाउंट से नया पासवर्ड है ना लाइक जो फेस्बूक या फिर गूगल अकाउंट हो उस आईडी से लॉग इन करने का ट्राई मत करना बागी सब को से यार सैट है सब कुछ देन जो नेक्स चीज आती है वो है गेम साइज को लेकर कि पांच तारी को जब गेम आएगा तो इसका साइज क 400 500 बिस इतना ही अंबी के करीब होगा ठीक है ना 700 से उपर नहीं जाएगा फिर फ्रीफायर इंडिया सीजन वन से स्टार्ट होगा क्योंकि अगर फ्रीफायर इंडिया कंप्लीटली एक न्यू गेम है तो होना तो सीजन वन से ही चाहिए बिट मैं आपको बता दे तो भाई जो गेम का बेसिक चीज है ना एक छोटी चोटी चीज उसमें कोई भी बदलाओ नहीं होगा दैना फिक्स लैग एंड पिंग गाईस आप विलीव करो मेरा फ्रीफायर इंडिया एंडिया इंडिया एंड फ्रीफायर ना ओफिशियली यह चीज बताया कि गेम को बहुत होता है स्टेंडर्ड में अगर आप अल्ट्रा पे खेल तो वह एक अलग चीज है बिट अगर स्मूथ स्टेंडर्ड में भी गेम लैग करता है फिर यह चीज आपका फिक्स हो जाएगा क्योंकि गैरिटा ने इसमें बहुत जादा काम क्या फ्रीफायर इंडिया के अंदर आपका फ्रीफायर का इंडियान वरिजन में लैग इश्यू और पिंग इश्यू मतलब जो नॉर्मल फ्रीफायर में होता है उससे 80-90 परसेंट कम हो जाएगा 80-90 परसेंट मतलब समझ रहो देखा जाए तो टोटली खतम हो जाएगा भाई मैं बहुत जादा एक्साइट इसके उपर काम किया और में बात यह ना कि फ्रीफायर जो इंडिया है वह एक जीवी या फिर दो जीवी रैम पे चल जाए ऐसा आप्टोमाइज किया जाए रहा है नेक्स्ट हम लोग बात करने वाले इस्पोर्स को लें कि मतलब अगर गैरीना अन्बैन हो रहा है ना तो में लगता है इसे ज्यादा बैस चीज कुछ हो सकता है ना तो आप मेंसे जो भी लोग इस्पोर्स बनना चाहते हो आपको बता दू कि यूपी के अंदर फिलहाल एक टूर्णामेंट चालू हो रहा है ओफिशियल ठीक है मैं पहले बता दू जादू ऑफिशियल है यह कोई ओर्गनाइजड या फिर किसी एप के थू डेडिकेटेड ऐसा अप टूर्णामेंट नहीं है ओफिशियल गैरीना के थू वह अनौंच एक टूर्नामेंट होने वाला है जो कि ग्राउंड पे होगा ग्राउंड लेवल पे भाई आप इमेजिन कर रहे हो मतलब मजाग स अब के लिए धीरे-धीरे करके मतला हम सबके लिए धीरे-धीरे करके ना ओफिशियल लैंड टूर्णामेंट जो ओफ्लाइन टूर्णामेंट होंगे वह होंगे जिसका प्राइस पूल करोरों में होगा मजाक से हटके भाई मजा आने वाल है बठाँ यह चीज यहान रखन आप 14 साल के हो ठीक है तो आप लोग ट्राइगर सकतो इस पूर्स मतलब नॉर्मल टूर्णामेंट्स आप खेल सकतो ऐसा बात नहीं है कि नहीं हो सकता ठीक है मैं ओफ्लाइन टूर्नामेंट्स की बात कर रहा था भी कि आप ग्राउंड पर जाके लेक टीबी पर देखते हो कि आप लोग एज एसपोर्स प्लेयर जिनका भी ड्रीम था भाई देखो जब तक इंडिया में बैं ता फ्रीफायर तब तक ठीक था बट अभी अन्बैंड हो गया है एंड ये बीजी एमाई की तरह नहीं है जैसे बीजी एमाई का है ना कि तीन महीने बाद से उसको वाप कि अड़र टूओ कि कि रसर, थास.